कहते हैं कि comedy करना और comedy लिखना सबसे टफ काम है। आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, इन्होंने हमारी फिल्म इंडस्ट्री को कई सारी comedy फिल्में दी है। ये एक actor होने के साथ साथ बेहतरीन राइटर, director भी रह चुके हैं और इनके डायलॉग्स पर तो सिनेमा हॉल में सीटियां और तालियां बजी है। इन्होंने आमिर खान के साथ अपने करियर की शुरुआत की, सलमान खान के साथ एक्टिंग की और अजय और अक्षय के लिए कई सारी comedy फिल्में लिखी है। बात करेंगे गोलमाल, hera pheri और फिर hera pheri जैसी फिल्मों के writer, actor, director Neeraj Vora की। Neeraj Vora की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब Neeraj Vora की आमिर खान के साथ दोस्ती हुई, क्यों Neeraj Vora जो comedy में इतने सक्सेसफुल रहे, जिन्होंने इंडस्ट्री में इतना बेहतरीन काम किया, किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया, और कैसे Neeraj Vora के आखिरी पलों में संभाला उन्हें उनके बेस्ट फ्रेंड ने। Neeraj Vora का जन्म भुज में हुआ था। हालांकि उनकी अपब्रिंगिंग जो है वो मुंबई में ही हुई, सांता क्रूज एरिया में ही वो पले बड़े हैं। Neeraj Vora ने जहां से स्कूलिंग की उस स्कूल में फाल्गुनी पाठक और टीना मुनीम उनके साथ थी। Neeraj Vora के पिता क्लासिकल म्यूजिशियन थे। इसके अलावा तार शहनाई एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उसको पॉपुलर इनके पिता ने ही किया। इनके पिता का नाम था पंडित विनायक राय नारायण लाल वोरा। क्योंकि पिता क्लासिकल म्यूजिशियन थे, इसीलिए घर में बॉलीवुड म्यूजिक या बॉलीवुड फिल्मों की तो बात ही नहीं होती थी। लेकिन Neeraj Vora को इंटरेस्ट बॉलीवुड म्यूजिक में ज़्यादा था। पिताजी घर पर म्यूजिक की क्लासेस लिया करते थे, वो क्लासिकल संगीत पढ़ाया करते थे, लेकिन जब पिताजी नहीं हुआ करते थे तो उन्हीं के इंस्ट्रूमेंट्स पर Neeraj Vora बॉलीवुड म्यूजिक बजाया करते थे। हालांकि उनकी मदर को बॉलीवुड की फिल्मों का बहुत शौक था और पिता से छुप छुप कर मदर Neeraj Vora को लेकर कई बार बॉलीवुड की फिल्में देखने जाया करती थी और यहीं से Neeraj Vora का बॉलीवुड की तरफ फैसिनेशन इस कदर बढ़ता गया कि स्कूल टाइम से ही उन्होंने गुजराती थिएटर में काम करना शुरू कर दिया और कॉलेज में आते आते तो वो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हो गए। तभी Neeraj Vora को 1984 में एक शॉर्ट फिल्म में काम करने का मौका मिला। केतन मेहता ये फिल्म बना रहे थे और तब एक बहुत बड़ा सुपरस्टार इस फिल्म में काम कर रहा था और एक बहुत बड़े director ने भी इस फिल्म में काम किया था। Neeraj Vora, ये सुपरस्टार और ये director, ये तीनों उन दोस्तों का रोल निभाते हैं जो अपने कॉलेज अथॉरिटी से लड़ाई करते हैं कि उन्हें Holi के दिन की छुट्टी क्यों नहीं मिलती है। मैं बात कर रही हूँ फिल्म Holi की, जिससे आमिर खान ने डेब्यू किया था और इसी फिल्म में Neeraj Vora और director आशुतोष गोवारिकर ने आमिर खान के दोस्तों का रोल निभाया था। किसी को नहीं पता था तब कि ये तीनों नाम इंडस्ट्री के इतने बड़े नाम हो जाएंगे। इसी दौरान Neeraj Vora ने एक टीवी सीरियल पर काम किया जिसका नाम था सर्कस, जिसमें शाहरुख खान ने काम किया था। साथ ही छोटी बड़ी बातें जैसे सीरियल में भी वो नजर आए थे। 84 के बाद Neeraj Vora डायरेक्ट नजर आए ईयर 89 में सलीम लंगड़े पर मत रो। इस फिल्म में काफी बड़े एक्टर्स ने काम किया था और इसी में Neeraj Vora को एक छोटा सा किरदार मिला था। Neeraj Vora को इंडस्ट्री में छोटा मोटा काम ही मिल रहा था। वो कुछ अच्छा काम करना चाहते थे और राइटिंग भी बहुत अच्छी करते थे, लेकिन नए राइटर्स को यहाँ चांस देता कौन है? वही चांस देता है जो खुद भी नया होता है। यानी कि Neeraj Vora के फ्रेंड आशुतोष गोवारिकर जब director बने तो उन्होंने राइटर के तौर पर Neeraj Vora को ही सेलेक्ट किया। दोनों ने मिलकर बनाई फिल्म Pehla Nasha. इस फिल्म में दीपक तिजोरी थे और यही वो फिल्म है जिसकी क्लिप बहुत वायरल हुई थी, जहां पर शाहरुख, सैफ अली खान और आमिर खान एक साथ नजर आए थे। हालांकि ये फिल्म Neeraj Vora को कुछ खास पहचान नहीं दिला पाई। Pehla Nasha के बाद Neeraj Vora ने फिल्म लिखी बाजी। इस फिल्म में वो एक बार फिर से टीम अप हुए अपनी Holi वाली कास्ट यानी कि आमिर खान और आशुतोष गोवारिकर के साथ। आमिर खान इस फिल्म के स्टार थे और आशुतोष गोवारिकर ने फिल्म को डायरेक्ट किया था। आमिर खान तब तक सुपरस्टार बन चुके थे, वहीं आशुतोष गोवारिकर और Neeraj Vora अभी भी अपना लक ट्राई कर रहे थे। ये फिल्म रिलीज तो हुई, लेकिन फिल्म को उतनी सक्सेस नहीं मिली जितनी सक्सेस की उम्मीद की जा रही थी। Neeraj Vora को एज अ राइटर अगर किसी फिल्म ने पहचान दिलाई है तो वो फिल्म आमिर खान की ही फिल्म थी, लेकिन ये नहीं बल्कि Rangeela फिल्म। जी हाँ, राम गोपाल वर्मा जिस वक्त आमिर खान को लेकर Rangeela फिल्म बना रहे थे तो उसी फिल्म के जो डायलॉग्स हैं वो राम गोपाल वर्मा ने Neeraj Vora से लिखवाए और ये फिल्म Neeraj Vora के लिए इतनी सही साबित हुई कि इस फिल्म ने Neeraj Vora को न सिर्फ डायलॉग राइटर बल्कि actor भी बना दिया। एक्चुअली हुआ यूं कि जिस वक्त Neeraj Vora इस फिल्म पर काम कर रहे थे डायलॉग राइटर के रूप में, तभी फिल्म के एक सीन के लिए एक actor को बुलाया गया था, जूनियर आर्टिस्ट ये था, लेकिन उस दिन जिस दिन ये सीन शूट होना था वो जूनियर आर्टिस्ट सेट पर आया ही नहीं। तब वो वाला सीन Neeraj Vora से करवाया गया। ये एक ड्रिंक आदमी का सीन था जो Neeraj Vora ने Rangeela में किया और ये वो पहला टाइम था जब Neeraj Vora किसी बॉलीवुड फिल्म का हिस्सा बने। इनफैक्ट जो सीन Neeraj Vora को Rangeela फिल्म में दिया गया था ड्रंक आदमी वाला, वो सीन अनिल कपूर को इतना ज़्यादा पसंद आया कि अनिल कपूर ने फिर Neeraj Vora को बतौर actor फिल्म ऑफर की विरासत। तो ऐसे एक के बाद एक Neeraj Vora को एक्टिंग के ऑफर्स भी मिल रहे थे और राइटिंग वो साइड बाय साइड कर ही रहे थे। अकेले हम अकेले तुम, दौड़, सत्या, मस्त, इस तरह की फिल्मों में नीरज नजर आ चुके थे। वहीं राइटिंग का काम भी उनका साइड बाय साइड चल रहा था। Rangeela के बाद Neeraj Vora ने कुछ और फिल्मों के लिए भी राइटिंग की। ये फिल्में थी mela, और मन, लेकिन दोनों ही फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। Neeraj Vora को लगा था कि ये वो टाइम है जब उनका career as a writer over होने वाला है, क्योंकि इतने बड़े सुपरस्टार्स होने के बावजूद ये फिल्में नहीं चल पाई, शायद मेरी राइटिंग में ही कमी है। और यहाँ से Neeraj Vora ने अपने राइटिंग के तरीके को बदला, उन्होंने comedy लिखना शुरू किया और comedy लिखी तो ऐसी लिखी कि उनकी ये comedy फिल्म इंडस्ट्री की कल्ट फिल्म बन गई। आज भी इस फिल्म को बहुत पसंद किया जाता है और इस फिल्म को हमेशा पसंद किया जाएगा क्योंकि ये फिल्म बनी ही ऐसी है। ईयर 2000 में आई फिल्म hera pheri, जी हाँ, इस फिल्म को डायरेक्ट भले ही priyadarshan ने किया हो, लेकिन फिल्म के राइटर Neeraj Vora ही है। और यहाँ से Neeraj Vora ने जो comedy लिखना शुरू किया, आगे उन्होंने इंडस्ट्री में इतनी गजब की comedy फिल्में लिखी जिसमें हलचल, फिर hera pheri, भागम भाग, Bhool Bhulaiyaa जैसी फिल्में शामिल है। इसके अलावा Awara Paagal दीवाने, Deewane Huye Paagal, चुप चुप के, Garam Masala और Hungama जैसी फिल्मों के डायलॉग्स भी लिखे हैं। Neeraj Vora इंडस्ट्री के सबसे बिजिएस्ट राइटर बन गए और साथ में एक्टिंग भी कर रहे थे। Neeraj Vora का करियर एकदम सही तरीके से आगे बढ़ रहा था, लेकिन उसी टाइम पर ज़िंदगी ने उन्हें पीछे खींचने की कोशिश की। ईयर 2004 में Neeraj Vora के साथ एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसके बाद ऐसा लगता है कि ज़िंदगी का अब क्या मतलब है और ज़िंदगी किस दिशा में जाए उससे क्या फ़र्क पड़ता है। 2004 में Neeraj Vora ने अपनी वाइफ को खो दिया। Neeraj Vora के बच्चे भी नहीं हुए थे और उससे पहले ही उनकी फैमिली उजड़ गई थी। जहां एक तरफ इस तरह के इंसिडेंट के बाद इंसान टूट जाता है, उसका करियर, उसकी ज़िंदगी लड़खड़ा जाती है, वहीं Neeraj Vora ने अपने आप को अपने करियर पर ही फोकस रखा। इसी दौरान 2005 में Neeraj Vora ने एक और शख्स को खो दिया जो उनकी ज़िंदगी के बेहद करीब थे, यानी कि उनके पिताजी, जिनसे संगीत की, म्यूज़िक की शिक्षा उन्हें मिली थी। Neeraj Vora ने पत्नी को खोने के जस्ट एक साल बाद अपने पिता को भी खो दिया और अब फैमिली के नाम पर Neeraj Vora की लाइफ में रह गई उनकी मदर। उनके साथ ही रहकर Neeraj Vora ने अपना काम जारी रखा। जहां एक तरफ Neeraj Vora की लाइफ में दुखों का पहाड़ उन पर टूट रहा था, इतनी सैड लाइफ हो गई थी, वहीं विडंबना यह है कि उनका काम comedy का था और वो बेहतरीन comedy लिखे जा रहे थे। बॉलीवुड इंडस्ट्री में 90s में गोविंदा थे, तब comedy का लेवल अलग ही था। और अगर बात करें ईयर 2000 की, तो इस दौरान Neeraj Vora जैसे डायरेक्टर्स ने comedy को बहुत कुछ कंट्रीब्यूट किया और comedy फिल्मों को हमारी इंडियन ऑडियंस हमेशा पसंद करती है और बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों को हिट करवाया है इंडियन ऑडियंस ने। यही कारण है कि Neeraj Vora को इंडस्ट्री से comedy फिल्मों के लिए काम मिलता रहा। इसी दौरान जब Neeraj Vora hera pheri और फिर hera pheri जैसी फिल्में दे चुके थे, तब प्रोड्यूसर फिरोज पर ऑडियंस की तरफ से प्रेशर था कि इतनी बेहतरीन फिल्म थी कि इसका एक और सीक्वल आना चाहिए। जब लोग रीमेक बना रहे हैं, सीक्वल पे सीक्वल बना रहे हैं, गोलमाल की इतनी सीरीज बन गई है, तो फिर hera pheri इतनी अटक अटक के क्यों बन रही है। तभी फिरोज नाडियाडवाला ने डिसाइड किया कि वो अब फिर hera pheri पर काम करेंगे और इसका काम फिर से सौंपा गया Neeraj Vora को ही। Neeraj Vora ने फिर hera pheri थ्री पर काम करना शुरू कर दिया था, फिल्म की राइटिंग चल रही थी और जब इस फिल्म पर भी काम करना शुरू किया तो लाइफ ने एक और झटका दे दिया। ईयर 2014 में Neeraj Vora ने अपनी फैमिली के इकलौते शख्स को भी खो दिया, यानी कि अपनी मदर को। 2014 के बाद Neeraj Vora अकेले ही हो गए और बस उनकी ज़िंदगी का मतलब उनका काम और उनके दोस्त, या फिर यूं कहे कि वो लोग जिनके साथ वो काम करते हैं वो ही रह गए। Neeraj Vora को लगा था कि काम है तो मैं संभला रहूंगा और मैं बिजी रहूंगा और जब तक मेरे पास काम है तब तक मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। लेकिन 2016 में एक बार फिर से किस्मत ने उन्हें धोखा दिया और जब वो दिल्ली में थे, फिर hera pheri फिल्म के लिए वो वहाँ पर गए हुए थे, तब Neeraj Vora के साथ एक हादसा हुआ। उन्हें हार्ट अटैक आया और उसके बाद उन्हें ब्रेन स्ट्रोक आ गया। Neeraj Vora का दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में इलाज करवाया जा रहा था। यहाँ मुंबई में Neeraj Vora के बेस्ट फ्रेंड फिरोज नाडियाडवाला को जब ये बात पता चली कि Neeraj Vora के साथ ये सब हो गया है, तो उन्होंने तुरंत दिल्ली की टिकट कटवाई, दिल्ली वो पहुंचे और एक ऐसा डिसीजन लिया जो उस टाइम पर सिर्फ और सिर्फ फैमिली मेंबर ले सकता है। जब तक फिरोज नाडियाडवाला दिल्ली पहुंचे तब तक जिस Neeraj Vora को हार्ट अटैक आया था उनको ब्रेन स्ट्रोक की वजह से कोमा हो गया था, वो कोमा में चले गए। ना बोलते हैं ना सुनते हैं, बस देखते हैं। और ये वो टाइम था जब फिरोज नाडियाडवाला को डिसीजन लेना पड़ा। ये डिसीजन उन पर हावी भी हो सकता था, लेकिन as a friend, as a guardian उन्होंने Neeraj Vora के लिए ये डिसीजन लिया। दिल्ली से एयरलिफ्ट करवाकर Neeraj Vora को मुंबई लाया गया। यहाँ पर खुद फिरोज नाडियाडवाला ने Neeraj Vora का ट्रीटमेंट इनिशियली हॉस्पिटल में करवाया और जब डॉक्टर्स ने कहा कि ये तो कोमा है, जाते जाते जाएगा या नहीं भी जाए या कितने सालों बाद जाएगा ये भी नहीं कह सकते, तब फिरोज नाडियाडवाला ने अपने ही घर पर एक रूम को आईसीयू वार्ड बनवाया, 24 आवर्स की एक नर्स लगवाई, फिजियोथेरेपिस्ट और बाकी डॉक्टर्स भी उनके लिए अपॉइंट किए गए जो उनके टाइम टाइम पर आकर उन्हें चेक किया करते थे और घर पर ही बने उस आईसीयू में उन्होंने Neeraj Vora को रखा। तकरीबन एक साल तक फिरोज नाडियाडवाला ने Neeraj Vora का ट्रीटमेंट करवाया, उनकी सेवा में लगे रहे। लेकिन 14 दिसंबर 2017 को सुबह के 4 बजे Neeraj Vora की डेथ हो गई।
उनका मल्टीपल ऑर्गन फेलियर था। हार्ट स्ट्रोक के बाद उनकी तबीयत ख़राब ही चलती रही, वो ठीक ही नहीं हुए कभी और ना ही कभी कोमा से बाहर निकले। वो Neeraj Vora जो एक और comedy फिल्म लिखने जा रहे थे, जो एक और बहुत बड़ी comedy फिल्म की प्लानिंग कर रहे थे, लाइफ ने उनके लिए कुछ और ही प्लान किया हुआ था। और शायद यही कारण है कि 2017 से आज 2021 में हम बात कर रहे हैं, अभी तक फिर hera pheri में बस चेंजेस ही आए हैं कि इस फिल्म का ये होगा, इस फिल्म का वो होगा, लेकिन फिल्म को लेकर कुछ भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। Neeraj Vora बहुत ही टैलेंटेड राइटर, director, actor थे। Neeraj Vora ने अपने काम से इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाई, अपना नाम बनाया और वो बहुत सक्सेसफुल भी हुए। लेकिन किस्मत में कुछ ऐसा लिखा था कि समय-समय पर सक्सेसफुल होने के बावजूद ये किस्मत उन्हें तोड़ती रही। और इसीलिए कहा जाता है कि इस इंडस्ट्री में सिर्फ हार्डवर्क से नहीं बल्कि आपके लक से भी बहुत कुछ होता है। अगर Neeraj Vora की लाइफ में इतने सारे ये पर्सनल वाले इंसिडेंट्स नहीं होते तो शायद Neeraj Vora और बेहतर तरीके से और कूल होकर अपना काम कर पाते और इंडस्ट्री को हंसाते रहते। ये है कहानी इंडस्ट्री के उस actor, director, राइटर की जिन्होंने comedy लिख लिख कर पूरी दुनिया को हंसाया, ये बताए बिना कि वो पर्सनल लाइफ में किस ट्रेजेडी से गुजर रहे हैं। Neeraj Vora की कौन सी फिल्म, कौन सा डायलॉग आपको बहुत पसंद आया, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.